Hello friends, welcome to all of you. G one education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे bpcchn के रिगार्डेड, जिसके अंदर हमने लास्टली सेशन के अंदर सेकंड पेपर के फिफ्थ ब्लॉक को स्टार्ट किया था और उसके अंदर हमने इंट्रोडक्शन स्टार्ट किया था। इंट्रोडक्शन के अंदर हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, यानी फिफ्थ ब्लॉक के अंदर हम स्पेशली डिस्कस कर रहे थे फोर्थ यूनिट और उसके अंदर था oncology, यानी cancer विज्ञान। और cancer के रिगार्डेड हम इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं और उम्मीद है लास्टली सेशन आपने देखा है और देखा है तो समझ में भी आया होगा और भेजे में भी घुसा होगा और आपको काफ़ी कुछ उसके रिगार्डेड याद होगा। तो इंट्रोडक्शन हमने पढ़ लिया है। आज के सेकंड सेशन के अंदर हम डिस्कस करेंगे इसी oncology के टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे और आगे पढ़ेंगे कि इसकी क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, क्या-क्या इसके स्टेजेस होती है, क्या-क्या ग्रेडिंग होती हैं, क्या-क्या इसका पॉजिटिव फैक्टर्स होते हैं और क्या-क्या इसके अंदर जो स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं वो होते हैं। उसके बाद क्या-क्या ट्रीटमेंट फैसिलिटी होती है और क्या-क्या फाइनली मैनेजमेंट होता है, वो अपन पूरा डिटेल से वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने जा रहा हूँ, लेकिन वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिएगा। और अभी तक आप, आप तो हालांकि ज्वाइन हो चुके हैं, लेकिन काफ़ी कैंडिडेट अभी ज्वाइन नहीं हो पाए। अपने क्लासमेट को, अपने फ्रेंड्स को भी मोटिवेट कीजिएगा कि वो भी जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाए, ताकि अपनी जो क्लासेस है वो कंटिन्यू और स्पीड से चलने लगे। तो अब आपको daily up to date sessions available होगा और डेली दो सेशन अवेलेबल होगा, जैसा कि मैंने लास्ट सेशन के अंदर आपको बता दिया था। चलिए बढ़ते हैं और आज के सेशन को कंप्लीटली पढ़ते हैं और कंटिन्यूसली कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए। जो भी कैंडिडेट अभी क्लास को देख रहे हैं वो कंटिन्यूसली पढ़े और कंसंट्रेशन के साथ पढ़े, नोटबुक साथ रखे ताकि अपने नोट्स खुद के प्रिपेयर करें। साथ में पीडीएफ तो अवेलेबल होगी आपको, don't worry, थोड़ा पैनिक नहीं हो, क्योंकि अभी थोड़ा सा ऐप पर काम चल रहा है तो काम एक दो दिन के अंदर फिनिश हो जाएगा, वहां पर आपको सारी पीडीएफ है अवेलेबल करवा दी जाएगी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज के सेशन को कवर करेंगे अपन कंप्लीटली। तो cancer के रिगार्डेड हमने लास्टली सेशन के अंदर पढ़ा था कि cancer क्या है, oncology क्या है। नहीं देखा तो जरूर देखेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या फिर अपनी मेंबरशिप की प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगा। चलिए उसके बाद नियोप्लेजिया के रिगार्डेड हमने डिस्कस किया था। Then हमने कहा था कि cancer क्रेब लाइक है, यानी केकड़े के तरीके से cancer होता है। जैसे केकड़ा सभी डायरेक्शन में मूव कर सकता है, वैसे cancer भी किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकता है। ठीक है, उसके बाद हमने डिस्कस किया था tumour. Tumour के रिगार्डेड हमने कहा था कि अनकंट्रोल और एबनॉर्मल प्रोलिफरेटिव सेल्स का क्या होता है, डिवीजन होता है, जिसके कारण से एक एबनॉर्मल टिश्यू मास बन जाता है और उस एबनॉर्मल टिश्यू मास को ही क्या कहा था हमने, tumour कहा था। और आप सबको पता होगा, और अपनी कॉमनली कॉमन लैंग्वेज में अपन कहें तो गांठ या गिठाने जो होती हैं वही tumour होता है। उसके बाद हमने डिस्कस किया था tumour के टाइप, यानी type of tumour हमने डिस्कस किया था और हमने कहा था कि दो टाइप के बेसिकली tumors होते हैं, benign tumour और malignant tumour. Benign tumour के अंदर हमने कहा था कि इसकी ग्रोथ रेट है वो स्लो होती है, कैप्सुलेटेड होता है, इसके चारों ओर कवरिंग पाई जाती है, जिसके कारण से ये आसानी से स्प्रेड नहीं होता है सराउंडिंग एरिया में। और फाइनली कहा था कि इसके अंदर मेटास्टेसिस है, एब्सेंट होता है, क्योंकि कैप्सुलेटेड है, मेटास्टेसिस यानी कि ट्रांसफ़र नहीं होता है, ट्रांसमिट नहीं होता है या आपस के सराउंडिंग एरिया में स्प्रेड नहीं होता है, इसलिए इसमें मेटास्टेसिस क्या होता है, एब्सेंट होता है। वहीं पर अपने मैलिग्नेंट tumour की बात की थी और malignant tumour के अंदर हमने कहा था कि इसकी जो ग्रोथ रेट है वो फास्ट होती है, रैपिडली होती है। उसके बाद हमने कहा था कि ये नॉन कैप्सुलेटेड होता है, इसमें किसी भी टाइप की कोई कवरिंग नहीं होती है, इसलिए इजीली ये आप आसपास के सराउंडिंग एरिया में पूरी बॉडी के अंदर क्या हो जाते हैं, स्प्रेड हो जाते हैं। और हमने कहा था फाइनली कि इसके अंदर मेटास्टेसिस क्या होता है, प्रेजेंट होता है, क्योंकि आसपास के सराउंडिंग एरिया में और बॉडी के अंदर ब्लड के थ्रू, लिम्फ के थ्रू क्या हो जाता है, स्प्रेड हो जाता है, इसलिए इसके अंदर मेटास्टेसिस है जो कि प्रेजेंट होता है। उसके बाद हमने दो लाइन कहा था, मैंने कहा था कि सभी जो tumour हैं, सभी जो tumour हैं जरूरी नहीं है कि वो cancer है, क्योंकि tumour को हमने दो टाइप में क्लासीफाइड किया, एक तो कैंसरस tumour, दूसरा non cancerous tumour. Cancerous tumour को malignant tumour कहा और नॉन कैंसरस tumour को हमने benign tumour कहा। तो सभी tumour cancer नहीं हो सकते, ये बिल्कुल सही है, सभी tumour cancer नहीं हो सकते, क्योंकि कुछ tumour cancer हो सकते हैं, कुछ tumour नॉन कैंसरस हो सकते हैं, कुछ tumour मैलिग्नेंट हो सकते हैं, कुछ बिनाइन हो सकते हैं, इसलिए सभी tumour cancer नहीं हो सकते हैं, लेकिन सभी cancer tumour हो सकते हैं। याद रखिए, कंफ्यूजन नहीं रखे। यहाँ पर दो ही पॉइंट मैंने यहाँ पर मेंशन किया है और आई थिंक आपको समझ में आ गया था कल ही कि tumour cancer नहीं हो सकते, सभी tumour cancer नहीं हो सकते, लेकिन cancer are tumour हो सकते, cancer tumour हो सकते, क्योंकि cancer किसको कहा अपने, मेटास्टेस malignant tumour को कहा, और malignant tumour को ही कैंसरस tumour कहा जाता है। तो अब cancer है तो ये क्या है, एक टाइप का tumour है, इसलिए ये क्या हो सकता है, tumour हो सकता है। लेकिन इसके अंदर मैंने एक्सेप्ट बताया था आपको कि हेमेटोजेनिक जो या हेमेटोलॉजिकल जो cancer होता है वो tumour नहीं होता है, क्योंकि ब्लड cancer एक tumour टाइप में नहीं होता है। ठीक है, आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आया होता और काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ तक आपको समझ में आ गया था। अब आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। ये हमने लास्टली सेशन के अंदर पढ़ा था, नहीं देखा तो कंप्लीटली सेशन देखे, लिंक आपको मिल जाएगा, या फिर आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर दिया गया होगा, या फिर आप मेंबरशिप के कॉलम के अंदर आप देख सकते हैं, सारी क्लासेस वहां पर आपको अवेलेबल होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज हम डिस्कस करेंगे dysplasia. Cancer के रिगार्डेड आगे हम पढ़ रहे हैं। ये सारा कुछ इंट्रोडक्शन है जो कि आपको याद होना चाहिए। पूरा cancer टॉपिक आपके सिलेबस में नहीं है, केवल आपके सिलेबस के अंदर स्क्रीनिंग टेस्ट है, ट्रीटमेंट फैसिलिटीज़ है और कुछ कॉमन cancer हैं जिसके अंदर तीन स्पेशली cancer मैंने कल भी बताया था, ब्रेस्ट cancer है, ओरल cancer है, उसके अलावा आपका सर्वाइकल cancer है यानी यूटेराइन सर्विक्स cancer है। ये तीन ही cancer आपके सिलेबस के अंदर है, लेकिन पूरा सिलेबस पूरा टॉपिक आपने नहीं पढ़ा तो फिर वो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए ये सारी जानकारी आपको होनी चाहिए। और मैंने कहा था कि शॉर्ट नोट्स अगर बीच में से कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो उसके रिगार्डेड आपको इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा तो ही आपको मार्क्स मिलेगा, अदरवाइज मार्क्स नहीं मिलेगा। ऐसा यूनिवर्सिटी का पैटर्न है और आरएचएस यूनिवर्सिटी आप सबको पता है, इग्नू यूनिवर्सिटी के अंदर भी ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटी की मैं कह रहा हूँ, स्पेशली किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी की नहीं है, सभी यूनिवर्सिटी में अगर थ्योरेटिकल सब्जेक्टिव पेपर होता है तो उसके रिगार्डेड इसी तरीके से आपको पैटर्न लिखना होता है। आप सबको पता होगा काफ़ी सारे कैंडिडेट तो काफ़ी एक्सपीरियंसफुल भी होंगे, क्योंकि काफ़ी सारे एमएससी होल्डर भी होंगे, तो उनको सबको पता है, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस के साथ, कंटिन्यू कंसंट्रेशन के साथ बने रहे, आपको सारी चीजें यहाँ पर बताई जाएगी, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज हम स्टार्ट करते हैं cancer का अगला part, that is dysplasia. Dysplasia क्या होता है, देखिए नाम से और मीनिंग निकालिए, नाम से ही मीनिंग आपका निकल जाएगा। Dysplasia, देखिए dysplasia, डिस डिस मतलब ये डी वाई एस जहां आता है, आप सबने पढ़ा होगा नर्सिंग के अंदर कि एबनॉर्मल के लिए आता है, किसके लिए आता है, एबनॉर्मल के लिए आता है, या फिर डिफिकल्टी के लिए आता है, आपने सबने पढ़ा होगा डिफिकल्टी के लिए आता है, डी वाई एस डिस, ठीक है। उसके अलावा प्लेजिया, प्लेजिया सेल्स के लिए आता है, प्लेजिया किसके लिए आता है, सेल्स के लिए आता है। सेल की साइज, सेल का शेप, सेल का नंबर, इनके अंदर क्या होना, चेंजेस होना, यही होता है dysplasia. तो I think आपको समझ में आ गया। और प्लेजिया एक्चुअली में ग्रोथ और ग्रोथ के रिगार्डेड होता है। आप सबने स्टार्टिंग में ही बताया था मैंने, एक बार फिर से आपको बता दूं, याद नहीं हो तो एक बार फिर से आपको याद दिला दूं कहां पर हमने पढ़ा था। देखिए यहां पर हमने पढ़ा था जिसके अंदर हमने कहा था नियोप्लेजिया। क्या कहा था? नियोप्लेजिया, जिसके अंदर नियो का मतलब न्यू होता है, प्लेजिया मतलब ग्रोथ और डिवीजन होता है। तो यहां पर भी वही है, यहां पर भी वही है, dysplasia अपन पढ़ रहे हैं। और dysplasia के अंदर डी वाई एस जो इंडिकेट करता है, डी वाई एस जो है, डी वाई एस जो है वो इंडिकेट करता है एबनॉर्मल को। किसको इंडिकेट करता है? एबनॉर्मल को या फिर डिफिकल्टी को। इस तरीके से एबनॉर्मल करता है, ठीक है, एबनॉर्मल और डिफिकल्टी को इंडिकेट करता है। उसके अलावा प्लेजिया किसको इंडिकेट करता है? ग्रोथ और डिवीजन को इंडिकेट करता है। तो यहां पर आप देखिएगा, वर्ड का मीनिंग आप समझिएगा, आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए dysplasia मतलब एबनॉर्मल क्या होगा, उसके अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगा, एबनॉर्मल ग्रोथ एंड डिवीजन उसके अंदर होगा, जिसके कारण से उसकी साइज है, उसके शेप है, उसके फंक्शन है, उसके ऑर्गेनाइजेशन है, किसके, सेल के, वो क्या हो सकते हैं, एबनॉर्मल हो सकते हैं, डिस्टर्ब हो सकते हैं और डिफिकल्ट हो सकते हैं। और ऐसी कंडीशन को ही क्या कहेंगे, dysplasia कहेंगे। I think समझ में आया होगा। डिस मतलब एबनॉर्मल और प्लेजिया मतलब ग्रोथ और डिवीजन। अब एबनॉर्मल ग्रोथ और डिवीजन हो रहा है तो उसकी शेप भी बढ़ सकती है, कम भी हो सकती है, उसकी साइज चेंज हो सकती है, उसके फंक्शन चेंज हो सकते हैं, उसका ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो सकता है, उसका नंबर चेंज हो सकता है, कैसे भी वो हो सकता है। और ऐसी कंडीशन को ही क्या कहते हैं, dysplasia कहते हैं। I think समझ में आ गया होगा, ऐसो नो आ गया होगा I think, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर पढ़ लेते हैं। एक छोटी सी वन लाइन में मैंने आपको डेफिनेशन क्लियर किए हैं। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा। Abnormally changes in size, shape, function और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल। देखिए मैंने यहाँ पर मीनिंग आपको समझाया था, डिसवाई, सॉरी dysplasia, D Y S ये है, इसका मतलब तो एबनॉर्मल है और प्लेजिया मतलब ग्रोथ और डिवीजन है, यानी सेल का एबनॉर्मल ग्रोथ एंड, uh, डिवीजन हो रहा है, जिसके कारण से उसकी क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है उसकी साइज, उसकी शेप, उसका फंक्शन और organisation. That condition is known as dysplasia. I think समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से इस लाइन को समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए लिखा हुआ है abnormally changes in size, shape, function and organisation of cell. ठीक है, यानी dysplasia मीन्स होता है किसी भी सेल का साइज एबनॉर्मल हो जाना, उसका शेप एबनॉर्मल हो जाना, उसके फंक्शन एबनॉर्मल हो जाना, उसके ऑर्गेनाइजेशन एबनॉर्मल हो जाना, इन सब में चेंजेज आ जाना, यही कंडीशन आपकी होती है dysplasia. क्योंकि एक टर्म जो आपको दी है dysplasia, उसका मीनिंग ही यही बनता है, डिस मतलब तो एबनॉर्मल है और प्लेजिया मतलब क्या होता है, डिवीजन और ग्रोथ है। तो एबनॉर्मल डिवीजन और ग्रोथ होगा तो सेल का साइज भी बढ़ेगा, कम भी हो सकता है, शेप भी कम ज़्यादा हो सकता है, फंक्शन डिस्टर्ब हो सकता है और उसका ऑर्गेनाइजेशन भी एबनॉर्मल हो सकता है। और आई थिंक dysplasia आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके रिगार्डेड थोड़ा सा समझते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हाइपरप्लेजिया। चलिए कुछ टर्मिनोलॉजी यहाँ पर आएगी, उनको अपन समझते हैं। हाइपरप्लेजिया मतलब क्या होता है। देखिए dysplasia मतलब आप सब, आपको समझ में आ गया होगा कि एबनॉर्मल हो जाएगा, उसका साइज भी, उसका शेप भी, उसका फंक्शन भी, उसका ऑर्गेनाइजेशन, ये सब कुछ क्या हो जाएगा, एबनॉर्मल हो जाएगा। अब कुछ टर्मिनोलॉजी है छोटी-छोटी यहाँ पर, उनको अपन समझते हैं ताकि आगे अपन जाके इनका ग्रेडिंग कर सके, इनका स्टेजेस डिसाइड कर सके। देखिए हाइपरप्लेजिया, देखिए प्लेजिया मतलब आप सबको पता है, प्लेजिया मतलब आप सबको पता है ग्रोथ और डिवीजन से रिगार्डेड है। उसके अलावा हाइपर, हाइपर मतलब ज्यादा, हाइपर मतलब ज्यादा, यानी सिंपल सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है increase the number of cell is response to the various stimuli, यानी किसी भी सेल को, किसी भी सेल को कोई स्टिमुलाई अगर दिया जा रहा है, किसी भी सेल को कोई स्टिमुलाई मिल रहा है जिसके कारण से उसका क्या हो जाए, नंबर चेंजेज हो जाए, नंबर क्या हो जाए, हाइपर हो जाए, हाइपर मतलब बढ़ जाए, यानी increase number of cell, increase number of cell that known as hyperplasia. याद रखें increase number of cell that known as hyperplasia, याद रखें क्या, हाइपरप्लेजिया। प्लेजिया मींस याद रखिए सेल के नंबर का बढ़ना, सेल के नंबर का बढ़ना, सेल के नंबर से रिगार्डेड है, और हाइपर मतलब इंक्रीज होना, यानी increase number of cell In response to various stimuli that known as hyperplasia. I think याद हो गया होगा, आई थिंक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और टर्मिनोलॉजी है हाइपरट्रोफी, ठीक है, जस्ट उसी के जैसा है हाइपरट्रोफी। यहाँ पर भी हाइपर हो रहा है, लेकिन हाइपर क्या हो रहा है, उसकी ट्रॉफी हो रही है। ट्रॉफी मतलब होता है साइज, सेल का साइज बढ़ना, यानी हाइपर मतलब होता है इंक्रीज, यानी increase in cell of size या increase in size of cell in response to various stimuli. कोई भी स्टिमुलाई मिला सेल को जिसके कारण से अगर उसकी साइज बढ़ जाती है, सेल की साइज में इंक्रीजमेंट आ जाता है, सेल की साइज बड़ी हो जाती है, तो उस कंडीशन को बोला जाता है हाइपरट्रोफी। क्या बोला जाता है? हाइपरट्रोफी। तो दो टर्मिनोलॉजी हमने देखी, हाइपरप्लेजिया, प्लेजिया मतलब उसकी क्या बढ़ना, नंबर बढ़ना, प्लेजिया मतलब उसके नंबर्स बढ़ना और ट्रॉफी मतलब उसका साइज बढ़ना। ध्यान रखे, याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। तो हाइपरप्लेजिया मतलब increase in number of cell और हाइपरट्रोफी मतलब increase in size of cell, ठीक है। कैसे इंक्रीज होगा? जब कोई इनको कोई स्पेशलाइज स्टिमुलाई मिलेगा रेस्पॉन्स के रिगार्डेड, यानी स्टिमुलाई मिलेगा जिसके कारण से कोई रेस्पॉन्स मिलेगा, और रेस्पॉन्स किसके रिगार्डेड दिखेगा आपको, या तो साइज चेंज होगी या फिर उसकी नंबर चेंज हो सकते हैं। तो याद रखें दोनों टर्मिनोलॉजी आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए कि हाइपरट्रोफी हो रहा है इट मींस क्या चेंजेस हो रहा है, हाइपरट्रोफी हो रहा है इट मींस सेल की साइज बढ़ रही है, और हाइपरप्लेजिया हो रहा है इट मींस सेल के नंबर बढ़ रहे हैं। आई थिंक समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, दो टर्मिनोलॉजी और है यहाँ पर छोटी छोटी, उनको अपन देखते हैं। जस्ट अ मिनट, दो टर्मिनोलॉजी छोटी छोटी यहाँ पर है, उसको अपन देखते हैं। नेक्स्ट है एट्रोफी। देखिए यहाँ पर ए लिखा हुआ है, अ लगा लगा हुआ है, ट्रॉफी के साथ अ लगा हुआ है। अब ट्रॉफी किसके लिए रिगार्डेड अपन ने पढ़ा है, ट्रॉफी मतलब सेल का साइज बढ़ना, ट्रॉफी मतलब सेल के साइज से रिगार्डेड है, और यहाँ पर एट्रोफी है यानी ए आ गया है, यानी अपोजिट आ गया है, यानी कह सकते हैं decrease size of cell, cell का साइज कम होना दैट इज एट्रोफी. सेल का साइज क्या होना, सेल का साइज क्या होना, डिक्रीज होना, that is atrophy. I think समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है एनाप्लेजिया। नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है एनाप्लेजिया, और एनाप्लेजिया का मीन्स क्या होता है समझते हैं। एनाप्लेजिया मीन्स होता है immature cell of formation, immature cell formation, cell formation, so cell का जो फॉर्मेशन हो रहा है वो कैसा हो रहा है, इमेच्योर हो रहा है, यानी इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन हो रहा है। That condition is known as anaplasia, that condition is known as anaplasia. याद रखिएगा, याद रखिएगा, तीन से चार टर्मिनोलॉजी हमने देखी यहाँ पर। पहली टर्मिनोलॉजी हमने देखी हाइपरप्लेजिया, जिसका मीन्स होता है इंक्रीज नंबर ऑफ सेल। क्या देखा, सबसे पहली जो टर्मिनोलॉजी हमने देखी हाइपरप्लेजिया देखी। क्या देखी, हाइपरप्लेजिया हमने देखी, जिसका मीन्स होता है नंबर्स बढ़ना, सेल का नंबर बढ़ना। उसके बाद हमने देखा हाइपरट्रोफी, क्या देखा? हाइपरट्रोफी हमने देखा, जिसका मीन्स होता है सेल का साइज बढ़ना, सेल का साइज बढ़ना। उसके बाद हमने देखा एट्रोफी, जिसका मीन्स होता है सेल के साइज में क्या हो जाना, डिक्रीज होना ना हो जाना, कम हो जाना, सेल का साइज कम हो जाना। और फोर्थ वन डेफिनेशन हमने देखी एनाप्लेजिया, जिसका मीन्स होता है इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना। क्या होना? इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना। I think चारों टर्मिनोलॉजी आपके माइंड में कवर हो गई होगी, आपके माइंड में फिट हो गई होगी कि चारों टर्मिनोलॉजी का मीन्स क्या है, चारों टर्मिनोलॉजी होती क्या है और दिन चारों का क्या मीन्स होता है, क्या अर्थ होता है, क्या किस तरीके से अपन इनको डिफाइन कर सकते हैं। I think समझ में आ गया होगा। पहली देखी हमने हाइपरप्लेजिया, जिसका मीन्स होता है सेल का नंबर बढ़ना। उसके बाद हमने देखा हाइपरट्रोफी, जिसका मीन्स होता है सेल की साइज बढ़ना। उसके बाद एट्रोफी हमने देखा, जिसका मीन्स होता है सेल का, अ, सेल का साइज है जो कि डिक्रीज होना। लास्ट हमने देखा एनाप्लेजिया, जिसका मीन्स होता है एबनॉर्मल सेल का फॉर्मेशन होना, एबनॉर्मल सेल का फॉर्मेशन होना। I think आपको यहां तक कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। अब आगे हम डिस्कस करते हैं टाइप ऑफ dysplasia. Dysplasia के टाइप क्या क्या होते हैं। डिस-, dysplasia आपको समझ आया। Dysplasia नाम से मीनिंग बताया था मैंने, डिस मतलब एबनॉर्मल, प्लेजिया मतलब सेल से रिगार्डेड, सेल का क्या होना, एबनॉर्मल ग्रोथ होना, उसका एबनॉर्मल डिवीजन होना, जिसके कारण से उसके साइज में, उसकी शेप में, उसके फंक्शन में, उसके ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेज आ जाना, उस कंडीशन को ही हमने बोला था कि ये dysplasia है। बोला था यस और नो? बोला था, बिल्कुल बोला था। उसके बाद हम इसके टाइप्स पढ़ेंगे कि किस किस तरीके से dysplasia देखने को मिल सकता है। एक तो स्लाइटली dysplasia देखने को मिलेगा, जिसमें काफी कुछ चेंजेस, अ, मतलब काफी कम चेंजेस देखने को मिलेगा। फिर मॉडरेट हम देखेंगे जिसके अंदर थोड़ा ज्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा। फिर सीवियर हम देखेंगे जिसके अंदर चेंजेस काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, डिफ्रेंशिएट भी नहीं कर पाएंगे कि कौन सी सेल क्या होगी। ठीक है, तो I think अब कंप्लीटली आपको समझ में आएगा और डेफिनेशन अगर क्लियर है तो आगे की जो ये तीनों टाइप्स हैं वो आपको इजीली समझ में आएंगे। चलिए बढ़ते हैं और पहला टाइप यहाँ पर आपके सामने शो हो रहा है। फर्स्ट टाइप है that is a mild, mild dysplasia. तो तीन टाइप्स हम पढ़ेंगे dysplasia के, पहला mild dysplasia, then moderate dysplasia, then severe dysplasia. पहला टाइप है यहाँ पर mild dysplasia. Mild dysplasia means आप सबको समझ में आ रहा होगा स्लाइटली और बहुत ही कम, यानी लेस चेंजेस देखने को मिलेगा। कितना लेस चेंजेस देखने को मिलेगा, काफी कम चेंजेस यहां पर देखने को मिलेगा। लिखा हुआ है सिंपल सी लैंग्वेज में slightly changes in Cell size, shape, function and organization of the cell that known as mild dysplasia. देखिए माइल्ड dysplasia से डायरेक्टली मीनिंग निकलता है, माइल्ड मतलब बहुत कम, यानी स्लाइटली चेंजेस होगा सेल के साइज के अंदर, सेल के शेप के अंदर, सेल के फंक्शन के अंदर और सेल के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और इस कंडीशन को बोला जाएगा माइल्ड dysplasia, यानी स्लाइटली एबनॉर्मल होगा। एबनॉर्मल तो होगा लेकिन स्लाइटली होगा, बहुत कम होगा, और ऐसी कंडीशन को बोला जाता है माइल्ड dysplasia. I think वैसे भेजे में घुस गया होगा, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेकंड टाइप हम देखते हैं dysplasia का। सेकंड टाइप है that is moderate dysplasia, that is moderate dysplasia. Second type है मॉडरेट, मॉडरेट dysplasia, जिसका मीन्स आपको समझ में आ रहा होगा नाम से ही, यानी माइल्ड से तो ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा लेकिन सीवियर से कम चेंजेस देखने को मिलेगा, यानी मॉडरेट टाइप में उसमें चेंजेस देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर सिंपल सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है moderately changes in changes, sorry moderately changes in size cell. ठीक है, moderately changes in cell size, shape, function and organization of the cell that known as moderate dysplasia. अब मॉडरेटली से क्या मतलब है सर? मॉडरेटली से मतलब है कि माइल्ड, माइल्ड से तो थोड़ा ज़्यादा होगा लेकिन सीवियर से थोड़ा कम होगा, यानी कह सकते हैं इंटरमीडिएट चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक बीच का लेवल यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको, इंटरमीडिएट चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यानी उसको अपन माइल्ड भी नहीं कहेंगे, उसको अपन सीवियर भी नहीं कहेंगे, दोनों का इंटरमीडिएट यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेगा। That condition is moderate dysplasia. और यहाँ पर सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है new growth of cell more abnormal. ठीक है, जो न्यू ग्रोथ ऑफ सेल होगी वो मोर एबनॉर्मल होगी compare to mild dysplasia. Mild dysplasia से कंपेयर अगर अपन करेंगे तो उससे थोड़ा ज्यादा न्यू सेल ग्रोथ होगी लेकिन वो अबनॉर्मल होगी। I think समझ में आ गया होगा। और फाइनली थर्ड टाइप हम देखेंगे dysplasia का, that is a severe dysplasia. Third type है that is a severe dysplasia. और सीवियर dysplasia के अंदर आप सबको नाम से मीनिंग निकल रहा है, काफी ज्यादा चेंजेस यहां पर हो जाएंगे सेल की साइज के अंदर, सेल के शेप के अंदर, सेल के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सेल के फंक्शन के अंदर। अगर ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर काफी ज्यादा चेंजेस देखने को मिल रहा है, that condition is known as severe dysplasia, यानी सबसे ज्यादा चेंजेस यहां पर देखने को आपको मिलेगा, ऐसी कंडीशन को ही बोले जाएगा सीवियर dysplasia. I think समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, इसी पॉइंट, इसी के अंदर एक पॉइंट और मेंशन है, न्यू सेल ग्रोथ या new growth of cell very abnormal. यहां पर सेल का जो साइज बढ़ रहा है, सेल का जो शेप बढ़ रहा है, सेल का जो फंक्शन चेंज हो रहा है, सेल का जो ऑर्गेनाइजेशन चेंज हो रहा है, उसके अंदर वेरी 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 अब नॉर्मल ये होगा, यानी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलेगा और बिल्कुल सेल बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा एबनॉर्मल बनेगी, काफ़ी ज़्यादा एबनॉर्मल यहाँ पर सेल होगी और उसको आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एबनॉर्मल सेल है। इतना चेंजेस यहाँ पर हो जाएगा और ऐसी कंडीशन को बोला जाता है सीवियर dysplasia. तो I think यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा कि dysplasia का मीन्स क्या है और dysplasia के टाइप्स क्या है। dysplasia के टाइप के अंदर हमने डिस्कस किया कि माइल्ड dysplasia होता है, मॉडरेट dysplasia होता है और सीवियर dysplasia होता है। सबसे कम चेंजेस आते हैं माइल्ड के अंदर, फिर चेंजेस और ज़्यादा हो जाते हैं तो मॉडरेट के अंदर आएगा, अगर और चेंजेस हो जाता है तो उस कंडीशन को बोला जाता है सीवियर dysplasia. I think समझ में आ गया होगा, भेजे में घुस गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, कर दीजिएगा और शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी मोटिवेट कीजिएगा ताकि वो भी जल्दी से जल्दी मेंबर्स के रिगार्डेड जुड़ जाए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक अपन डिस्कस करेंगे cancer और oncology के regarded, that is grading of tumour. Tumour की ग्रेड क्या है? फर्स्ट ग्रेड है, सेकंड ग्रेड है, थर्ड ग्रेड है, इस तरीके से अपन ग्रेड चेक, चेक करेंगे कि किस ग्रेड का tumour है। tumour हमने पढ़ा क्या है, एबनॉर्मल अनकंट्रोल सेल का प्रोलिफरेशन हो रहा है, एबनॉर्मल सेल ग्रोथ हो रही है, सेल डिवाइडेड हो रही है और वहां पर एक टिश्यू मास बन रहा है, उस कंडीशन को अपन ने कहा था कि वो क्या है, tumour है। तो वो tumour जो बना है, जो सेल का और टिश्यू का जो मास बना है, उसका ग्रेडिंग क्या है, वो किस ग्रेड का है, फर्स्ट ग्रेड का है, सेकंड का है, थर्ड का है या फिर अदर का है। तो अपन कंप्लीटली जानेंगे कि tumour का ग्रेड क्या है। ठीक है, अब उसको जानने के लिए अपन को दो डेफिनेशन यहाँ पर ध्यान रखनी होगी, दो टर्मिनोलॉजी यहाँ पर आपको देखनी होगी और दो मीनिंग यहाँ पर आपको समझनी होगी। जिसके अंदर पहली जो टर्मिनोलॉजी है, पहली जो मीनिंग है वो हमने पढ़ लिया है dysplasia. dysplasia का मीनिंग सर हम, हमने बताया था कि dysplasia मतलब होता है डी वाई एस, डिस मतलब एबनॉर्मल, प्लेजिया मतलब सेल का ग्रोथ होना, डिवीजन होना, यानी उसके सेल का साइज बढ़ना, सेल का शेप बढ़ना, सेल के फंक्शन बढ़ना, सेल के ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेस होना, that condition is known as a dysplasia हमने कहा था। तो इसके बारे में हमने अच्छी तरीके से पढ़ लिया है। उसके बाद नेक्स्ट जो टर्मिनोलॉजी यहाँ पर है डिफ्रेंसिएशन। डिफ्रेंसिएशन मतलब सेल का अरेंजमेंट, डिफ्रेंसिएशन मतलब होता है सेल का अरेंजमेंट, और ये दोनों किससे हमें पता चलेगा, दोनों हमें कैसे पता चलेंगे, उसके रिगार्डेड बायोप्सी आपको करनी होगी। क्या करनी होगी, बायोप्सी आपको करनी होगी। और बायोप्सी जब आप करते हैं तो आपको पता चलता है कि tumour का ग्रेड क्या है।
ठीक है, तो बायोप्सी करेंगे आप, बायोप्सी में ही आपको पता चल पाएगा कि tumour का ग्रेड क्या है, tumour के अंदर dysplasia कितने लेवल का हो रहा है, tumour के अंदर डिफरेंशिएशन कितना हो रहा है, उसका अरेंजमेंट कितना डिस्टर्ब हो रहा है, वो अपन देखेंगे। उसके बाद ही हमें पता चलेगा कि ग्रेडिंग क्या है। तो dysplasia और डिफरेंशिएशन को किसके थ्रू अपन चेकआउट करेंगे, बायोप्सी के थ्रू चेकआउट करेंगे। तो बायोप्सी यहाँ पर आपको करनी होगी, बायोप्सी के बाद ही आप tumour का ग्रेडिंग पता कर सकते हैं, tumour के रिगार्डेड जान सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं, बायोप्सी हमने कर ली है, ठीक है। सपोज कीजिएगा हमने बायोप्सी कर ली है, आगे पढ़ेंगे डिटेल से कि बायोप्सी क्या होती है, बायोप्सी के कितने टाइप्स है, किस किस तरीके से बायोप्सी की जाती है। तो बायोप्सी के रिगार्डिंग आगे अपन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर इतना समझे कि बायोप्सी करेंगे जिसके कारण से, जिसके थ्रू हम dysplasia चेकआउट करेंगे, हम डिफ्रेंशिएशन यानी अरेंजमेंट चेक करेंगे, ताकि हम ग्रेड पता कर सके किसका, tumour का ग्रेड हम पता कर सके। तो चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट ग्रेड के tumour के अंदर क्या क्या चेंजेस होता है। तो tumour के कुछ फोर चेंजेज अपन देखेंगे, tumour के कुछ फोर ग्रेड हम देखेंगे, जिसके अंदर पहला ग्रेड है आपका ग्रेड फर्स्ट। फर्स्ट ग्रेड के अंदर आपने बायोप्सी की, tumour का आपने सैंपल लिया और सैंपल के रिगार्डेड आपने बायोप्सी की। बायोप्सी के अंदर आपको देखने को मिला, बायोप्सी के अंदर आपको देखने को मिला माइल्ड dysplasia. आप पूछिएगा नहीं कि माइल्ड dysplasia क्या है, काफी अच्छी तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है और उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो माइल्ड dysplasia मतलब आप सबको पता है कि उसके अंदर चेंजेज हुआ है और इंटरमीडिएट चेंजेज हुआ है, यानी ना तो वो माइल्ड टाइप का है ना ही वो सीवियर टाइप का है। I think समझ में आया होगा और I think आपको याद होगा, ठीक है। तो फर्स्ट ग्रेड के tumour के अंदर किस टाइप का dysplasia देखने को मिलेगा, पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि माइल्ड टाइप का dysplasia यहां पर देखने को मिलेगा। उसके अलावा डिफरेंशिएशन कैसा रहेगा, तो डिफरेंशिएशन वेल रहेगा, आसानी से पहचाना जा सकता है कि कौन सा डिफरेंशिएशन किस तरीके से है, यानी अच्छे से वेल डिफरेंशिएशन यहां पर देखने को मिलेगा। कैसा वेल डिफरेंशिएशन यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि कौन सी नॉर्मल सेल है, कौन सी एबनॉर्मल सेल है, काफी अच्छी तरीके से यहां पर पहचान में आ जाती है, ठीक है। तो I think यहां पर फर्स्ट ग्रेड आपको समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट ग्रेड का भी tumour होता है। अब यहां पर इसकी सैलरी कितनी रहेगी ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि tumour को कोई सैलरी नहीं है। यहाँ पर अपन वैकेंसी और नौकरी की बात नहीं करें, यहाँ पर Cancer की बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट ग्रेड का tumour है जिसके अंदर माइल्ड टाइप का dysplasia देखने को मिलेगा और वेल डिफरेंशिएशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। याद रखिएगा, दोनों पॉइंट आप याद रखें, केवल दो पॉइंट आप याद रखिएगा, बाकी आप ऑटोमेटिकली लिख सकते हैं, इतना तो मैं आपको एबल मानता हूँ। अगर क्वेश्चन आता है तो आप लिख देंगे, लेकिन दो बेसिकली पॉइंट आपको याद रखना है। फर्स्ट ग्रेड के अंदर माइल्ड टाइप का dysplasia देखने को मिलेगा और वेल डिफरेंशिएशन यहां पर देखने को मिलेगा। I think समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट डिस्कस करते हैं ग्रेड नंबर सेकंड।
सेकंड ग्रेड का tumour कैसा होगा? सेकंड ग्रेड का tumour कैसा होगा? ठीक है, तो यहाँ पर माइल्ड टाइप का, माइल्ड मतलब बहुत ही स्लाइटली चेंजेस होगा, सॉरी मैंने थोड़ा चेंजेस बता दिया यहाँ पर। तो माइल्ड टाइप का dysplasia देखने को मिलेगा, यानी काफी कम चेंजेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके अलावा वेल डिफरेंशिएशन यहाँ पर होगा। उसके बाद सेकंड ग्रेड के अंदर अपन देखें तो मॉडरेट टाइप का यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेगा, यानी इंटरमीडिएट, सॉरी वहां पर मैंने कुछ अलग बता दिया था, वहां पर स्लाइटली चेंजेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर सेकंड ग्रेड के अंदर मॉडरेट चेंजेस देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको इंटरमीडिएट चेंजेस देखने को मिलेगा, ना तो माइल्ड होगा ना ही वो मॉडरेट होगा, ना ही कम ज्यादा कम होगा ना ही ज्यादा अधिक होगा चेंजेस, एक मॉडरेट टाइप में चेंजेस देखने को मिलेगा, जो कि हमने स्टार्टिंग से ही अभी पढ़ा था। उसके बाद मॉडरेट टाइप का ही डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा। दोनों पॉइंट आप याद रखें, दोनों के अंदर ही मॉडरेट टाइप का देखने को मिलेगा, मॉडरेट dysplasia होगा और मॉडरेट ही डिफरेंशिएशन होगा। I think भेजे में घुस गया होगा और I think आपको समझ में आ गया होगा और काफी अच्छी तरीके से आपने समझ लिया होगा। चलिए बढ़ते हैं सेकेंड ग्रेड के बाद। फर्स्ट ग्रेड में अपन ने देखा कि माइल्ड तो dysplasia होगा और वेल डिफरेंशिएशन होगा। सेकंड ग्रेड में हमने देखा कि मॉडरेट dysplasia होगा और मॉडरेट ही डिफरेंशिएशन होगा। उसके बाद थर्ड ग्रेड की अपन बात करें, थर्ड ग्रेड की अपन बात करें, ग्रेड नंबर थर्ड tumour की ग्रेडिंग अपन कर रहे हैं, जिसके अंदर थर्ड ग्रेड है, जिसके अंदर सीवियर dysplasia देखने को मिलेगा, सीवियर dysplasia देखने को मिलेगा और डिफरेंशिएशन पुअर होगा, क्योंकि अब कंडीशन ऐसी हो गई है कि जो डिवीजन है वो ज़्यादा हो रहा है, सीवियर चेंजेज उसके अंदर आ रहा है। Dysplasia अपन ने देखा सीवियर के अंदर काफ़ी कुछ चेंजेज हो जाता है, अब काफ़ी कुछ चेंजेज हो गया है, आसपास के सराउंडिंग एरिया में भी काफ़ी कुछ सारे टिश्यू मास बन गया है, तो एबनॉर्मल और नॉर्मल सेल में डिफरेंशिएशन है प्रॉपरली नहीं हो पाता है, प्रॉपरली उनका सेल का डिफरेंशिएशन नहीं कर पाते हैं, इसीलिए कहते हैं कि यहाँ पर पुअर डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा। चलिए समझ में आ गया होगा कि सीवियर dysplasia होगा और पुअर डिफरेंशिएशन यहां पर देखने को मिलेगा। I think समझ में आ गया होगा, यहां तक उम्मीद है आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ग्रेड की। tumour का नेक्स्ट ग्रेड है that is grade number fourth, यानी फोर्थ ग्रेड का tumour कैसा होगा। फोर्थ ग्रेड का tumour कैसा होगा, समझते हैं कि फोर्थ ग्रेड का tumour कैसा होगा। तो फोर्थ ग्रेड का tumour होगा, यहां पर एनाप्लेजिया देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? यहां पर एनाप्लेजिया देखने को मिलेगा। एनाप्लेजिया मैंने आपसे कहा था कि मैच्योर सेल का फॉर्मेशन होना, क्या? इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना, इमेच्योर सेल का फॉर्मेशन होना। अब यहां पर सेल का फॉर्मेशन हो रहा है, माइल्ड कंप्लीट हो गया, मॉडरेट कंप्लीट हो गया, सीवियर कंप्लीट हो गया, सीवियर के बाद भी काफी सीवियर कंडीशन यहां पर हो रही है, यानी सीवियर से भी बढ़कर यहां पर केवल चेंजेज ही नहीं बल्कि एबनॉर्मल सेल बनने लगी है, तो यहाँ पर एनाप्लेजिया देखने को मिलेगा। उसके अलावा अनडिफरेंशिएशन होगा, यहाँ पर तो पता ही नहीं कर पाएंगे कि कौन सी सेल नॉर्मल है, कौन सी सेल अबनॉर्मल है, कौन सी कैंसरस सेल है, कौन सी नॉन कैंसरस सेल है, यहाँ तो पता भी नहीं कर पाते और काफी कॉम्प्लिकेटेड स्टेज ये आवाज आ जाती है, काफी कॉम्प्लिकेटेड कंडीशन ये हो जाती है, जिसको हम कहते हैं ग्रेड नंबर फोर। tumour का फोर्थ ग्रेड हम मानते हैं। और I think यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। हमने इस सेशन के अंदर डिस्कस किया dysplasia, और dysplasia के बाद हमने डिस्कस किया ग्रेडिंग। dysplasia के टाइप्स हमने डिस्कस किए, तीन टाइप्स हमने आसानी से समझ में आए होंगे। और उसके बाद हमने tumour की ग्रेडिंग की, और tumour की ग्रेडिंग आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। चार टाइप की ग्रेडिंग हमने देखी। पहली जो ग्रेडिंग हमने देखी जिसके अंदर फर्स्ट ग्रेड है, जिसके अंदर माइल्ड dysplasia है और वेल डिफरेंशिएशन है। सेकंड ग्रेड हमने देखा मॉडरेट dysplasia है और मॉडरेट ही डिफरेंशिएशन है। थर्ड ग्रेड हमने देखा सीवियर dysplasia है और पुअर डिफरेंशिएशन है। और फोर्थ ग्रेड हमने देखा एनाप्लेजिया है और अनडिफरेंशिएशन यहां पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट अपन देखते हैं नेक्स्ट अपन देखते हैं रूट ऑफ मेटास्टेसिस, जो कि अपन नेक्स्ट सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। उम्मीद है यहाँ का सेशन, यहाँ तक का जो सेशन हमने पढ़ा है आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। नेक्स्ट सेशन आपको मिलेगा आपके नेक्स्ट टाइमिंग में, आपको शेड्यूल पता होगा, एक चार बजे क्लास रहती है और एक सात बजे क्लास आपकी रहती है। तो नेक्स्ट सेशन आपको नेक्स्ट टाइमिंग में मिलेगा, यानी सात बजे मिलेगा। तो उसके अंदर हम रिमेनिंग पोर्शन को डिस्कस करेंगे, छोटे छोटे पार्ट करके अपन क्लासेस लेंगे ताकि आप भी ज्यादा बोर नहीं हो और आपको भी इंटरेस्ट आए। बाकी सिलेबस की रही बात, तो सिलेबस आपका जल्दी से स्पीडली कंप्लीट हो जाएगा, डोंट वरी। कोशिश करेंगे दो से तीन क्लास भी आपकी लगवाएंगे, लेकिन बने रहे कंटिन्यूअसली, बी पॉजिटिव, पॉजिटिव रहकर आप कंटिन्यूअसली क्लासें ले, कंसंट्रेशन के साथ पढ़े। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए बने रहे जीवन Education, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि सभी तक पहुंच जाए और सभी मेंबर्स के साथ जुड़कर और इन सभी क्लासेस का बेनिफिट ले सके, ताकि जीवन Education आपके लिए एक काफ़ी अच्छी तरीके से आपका रिजल्ट रिकवर करवा सके। तो thank you very much for joining. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जल्द ही, जब तक के लिए बने रहे Jeevan Education. Thank you very much.